4 अगस्त के Current Affair के सेशन में dd academy के तरफ से आप सभी का स्वागत है। देखिए, इस वीडियो का पीडीएफ फाइल जो है डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है और इसके मॉक टेस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। इसका फायदा आप लोग अवश्य उठाएं। तो चलिए Current Affair के सेशन को आगे बढ़ाते हैं। आज का पहला सवाल है, कर्नाटक विधानसभा का अगला स्पीकर कौन बना? जी हां, ये विश्वेश्वर हेगड़े कगेरी हैं जो आपके कर्नाटक विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए हैं। कांग्रेस और जनता दल ने अपना उम्मीदवार नहीं उतारा था। आप जानते हैं भाजपा भाजपा सरकार ने आ, पिछले जो कांग्रेस के सरकार के मिनिस्ट्री को गिरा दिया था, क्योंकि कांग्रेस सरकार की मिनिस्ट्री अल्पमत में आ गई थी और रमेश कुमार क्या विधानसभा अध्यक्ष पद से इस्तीफा देने के बाद से यह पद रिक्त हो गया था और विश्वेश्वर हेगड़े कगेरी जो है निर्विरोध बोला जाए तो सर्वसम्मति से कर्नाटक विधानसभा के अध्यक्ष चुने गए। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं और उसके पहले एक चीज आपको बता बताना चाहता हूं। देखिए, मैंने आ, इसके ऊपर एक ek anari sab par bhari करके एक सीरीज जो है, बेसिकली ये सीरीज का कहने का मेरा मतलब एक ही है कि कोई भी अनाड़ी का मतलब होता है जो गणित नहीं जानता है। देखिए, ये आ, केवल सवाल को समझने के क्रम में अगर हम थोड़ा सा कंसेप्ट को इस्तेमाल कर लेते हैं तो फिर वही सवाल को बिना किसी गणित के आ, बोलते हैं ना स्पेशलाइज्ड हुए हम उसे कर सकते हैं। तो ये एक वीडियो है, आप गणित में कमजोर हो या गणित आपका स्ट्रांग हो, मेरा रिक्वेस्ट है कि चूंकि आप ये वीडियो देखते हैं तो मेरे सब्सक्राइबर होंगे, तो मैं सबसे अनुरोध करूंगा कि इस वीडियो को अवश्य देखें। तो देखिए, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दिया हुआ है। ये औसत के ऊपर, एवरेज के ऊपर मेरा तीसरा वीडियो है और मुझे आशा है कि ये वीडियो आप लोगों को अवश्य पसंद आएगा। तो चलिए हम अपने Current Affair के सेशन को आगे बढ़ाते हैं। हाल ही में किस देश ने पुरुष संरक्षक की अनुमति के बिना महिलाओं को यात्रा की इजाजत दी है? जी हां, ये सऊदी अरब है। देखिए, सऊदी अरब में एक पैटर्न रहा कि वहां के महिलाओं को आमरण तक ये पता, ये माना जाता था कि उनको पुरुषों का संरक्षण आवश्यक है।
तो मतलब है कि अगर मैं इसको दूसरे तरह से बोलूं कि सऊदी अरब में महिलाओं को उनके मृत्यु के पहले तक भी स्थायी रूप से नाबालिग माना जाता था, लेकिन अब जो है इस नियम में बदलाव हुआ है। उन्हें विवाह करने, पासपोर्ट बनाने और देश से बाहर जाने के लिए उनके संरक्षक या मतलब पति, पिता या भाई को होने की आवश्यकता नहीं है। अब नेक्स्ट आते हैं, भारतीय चाय बोर्ड थोक चाय की नीलामी ई प्रणाली में सुधार के लिए किस देश के ई नीलामी प्रणाली को अपनाने पर विचार कर रहा है? <clears throat> तो देखिए, भारतीय चाय बोर्ड जो है जापान की जो है ई ऑक्शन प्रोसेस जो है उस पैटर्न को फॉलो करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि Indian Institute of Management Bengaluru के द्वारा सुझाया गया है कि हमारी टी बोर्ड को कि जापान का जो ऑक्शन प्रोसेस है, ई ऑक्शन प्रोसेस जो है वो एक कंटिन्यूअस प्रोसेस है और कैरी ऑन प्रोसेस है। तो चाय की गुणवत्ता सुनिश्चित हो और साथ साथ में व्यापक रूप में व्यापार में बढ़ोतरी हो, जिसके लिए भारतीय चाय बोर्ड जो है जापान की ई नीलामी प्रणाली को फॉलो करने की कोशिश कर रही है। अब नेक्स्ट आते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल के शीर्ष अदालत ने वर्तमान में <clears throat> शीर्ष अदालत में मतलब सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या 31 से बढ़ाकर 34 करने की मंजूरी दे दिया है। एकदम सही है। और जिसके अंदर में इस 34 के अंदर में क्या होगा, 33 न्यायाधीश होंगे और एक मुख्य न्यायाधीश होंगे। 1966 में सर्वोच्च न्यायालय अधिनियम जो है उसमें मूल रूप से 10 न्यायाधीश की बात थी, मतलब यहां बेजोड़ संख्या होता है, 10 न्यायाधीश होंगे और एक जो है आपका आ, मुख्य न्यायाधीश होगा। ये 1966 का आ, था। उसके बाद अभी बढ़ते बढ़ते ये 10 की संख्या बढ़ते बढ़ते अब जो है 33 हो गया है और मुख्य न्यायाधीश को जोड़ देते हैं तो ये 34 हो गया है। तो अभी जो है इसमें एक और दो जो है ये दोनों ही सही है। अब नेक्स्ट आते हैं, अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा 300 अरब डॉलर के चाइनीज आयात पर कितने फीसदी टैरिफ लगाने की योजना घोषणा की है? ये चाइना, चीन और अमेरिका के बीच में जो अभी व्यापार का युद्ध चल रहा है ये थमता हुआ ही नजर नहीं आ रहा है।
बीच में थोड़ा सा उनके अंदर आ, क्या कहते हैं, थोड़ा सा आ, क्या कहते हैं, युद्ध विराम हुआ था, अब तो फिर से शुरू हो चुका है, क्योंकि अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप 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 ने चीन पर यह आरोप लगाया है कि चाइना जो उसे जो एश्योरेंस दिया था कि उसके अमेरिका के कृषि उत्पादों की बड़ी मात्रा में चीन खरीद कर लेगा, तो उसको वो पालन नहीं कर पा रहा है, जिसके चलते जो है अब आ, अमेरिका बाध्य हो गया है कि वो 10% का आ, जो क्या कहते हैं पेनल्टी जो है, टैरिफ जो है, पेनल्टी नहीं टैरिफ जो है, मतलब टैक्स जो है वो अमेरिका पर, ये चाइना के उत्पाद पर लगाए, और जिससे जो है कच्चे तेल के कीमत में जो है 2019 में सबसे बड़ी गिरावट को देखा गया है। अब नेक्स्ट आते हैं, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय गणतंत्र द्वारा की गई मध्यस्थता परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र अंतरराष्ट्रीय निपटान समझौता सम्मेलन यूएनआईएसए पर हस्ताक्षर करने का मंजूरी प्रदान किया है। जी हां, पहले हम थोड़ा सा सेप्टिकल थे इस मैटर में, अब जो है कैबिनेट कमेटी ने अब ये मंजूरी दिया है कि भैया हाँ, संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय निपटान समझौता सम्मेलन में आप हस्ताक्षर करें। और साथ ही साथ ये 20 दिसंबर 2018 को ये जो है संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय निपटान समझौता सम्मेलन को यूएनओ द्वारा अपनाया गया था। तो ये प्रकाश जावड़ेकर ने चार पांच दिन पहले हमें ये इंफॉर्मेशन दिया। तो यहां जो है एक और दो दोनों ही स्टेटमेंट सही है। अब नेक्स्ट आते हैं, खेल इंडिया यूथ गेम्स का तीसरे संस्करण या तीसरे एडिशन का आयोजन अगले वर्ष 18 से 30 जनवरी को किस शहर में होगा? ये गुवाहाटी में होगा। तो गुवाहाटी में ये जो है आपका थोड़ा याद कर लेते हैं, 2018 में नई दिल्ली में हुआ था। आ, पहला जो है पिछले साल जो है मतलब पुणे में हुआ था, ये सॉरी इस साल पुणे में है, और अगला साल जो 2020 जो है उसमें गुवाहाटी होने वाला है। अब नेक्स्ट आते हैं, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के निर्देश मंडल के मंडल के किस सदस्य को प्राधिकरण के चेयरमैन की अतिरिक्त जिम्मेवारी दी गई है? ये अनुज अग्रवाल है। अनुज अग्रवाल जो है इन्हें जो है चेयरमैन के कामकाज को देखने के लिए उनके मौजूदा जिम्मेवारियों के साथ साथ दिया गया है, क्योंकि गुरु प्रसाद महापात्रा जो थे, जो भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के एएआई के चेयरमैन पद पर थे, उनके इस्तीफे के बाद जो है अनुज अग्रवाल को ये अतिरिक्त जिम्मेदारी दी गई है।
अब है नेक्स्ट सवाल, कैबिनेट द्वारा पारित बिल का नाम दें जो राज्यों को सब्सिडी वितरण की विशिष्ट पहचान संख्या का उपयोग करने में सक्षम करेगा। ये जो है आधार संख्या और अन्य कानून संशोधन विधेयक 2019 है। और ये जो है बेसिकली जो 128 करोड़ लोगों को हमारी सरकार जो तरह तरह की आ, क्या कहते हैं सब्सिडी दिए जाते हैं, उनमें आप जानते हैं कि <clears throat> स्वाधीनता के बाद से ही घोटाले ही घोटाले होते हैं। तो अभी जो आधार कानून में वो संशोधन लाके ये कोशिश किया गया है, ये सब्सिडी जो है जिन्हें दिया जाना चाहिए उन तक पहुंचे, बीच के जो दलाल बोलिए कुछ भी बोलिए, वो जो बीच में से मार लेते थे पैसे को, धोखाधड़ी करते थे, उन पर संपूर्ण रूप से निरंकुश लगे। तो ये कोशिश है, जिस कोशिश के करने के लिए ही ये आधार संख्या अन्य कानून संशोधन विधेयक जो है 2019 जो है आ, उसको लागू किया गया है। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। बुजुर्गों को बेहतर देखभाल के तरीके प्रदान करने के लिए आईआईटी खड़गपुर द्वारा लॉन्च किए गए ऐप का नाम बताएं। ये केयर फॉर यू है। ये केयर फॉर यू जो है ये एक ऐप है, एंड्रॉइड ऐप है, और इसकी जो आ, बोलते हैं तंत्रिका नेटवर्क आधारित फॉल्ट डिटेक्शन एल्गोरिथम का उपयोग करते हैं। मतलब ये नर्व सिस्टम्स के ऊपर जो नर्व सिस्टम नेटवर्क का एल्गोरिथम है कि कोई अगर गिर जाता है, कुछ हो जाता है, तो ये क्या है कि वो सटीक लोकेशन कहां पर गिर गए हैं इस बात तक का भी पता लगा लेता है। इस ऐप की और एक खूबी है कि वो जो बुजुर्ग के मन में जो भावनाएं चल रही हैं वो मूड इंडेक्स की गणना से वो इस बात का पता लगाता है कि वो जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं दुखी दुखी हैं कि नहीं, और स्वचालित रूप से देखभाल करने वाले को अपडेट देता रहता है। तो ये जो है बुजुर्गों के लिए एक काफी जरूरी टाइप का ऐप है और इसका नाम है केयर फॉर यू, और इसको डेवलप किया हुआ है आईआईटी खड़गपुर के छात्रों ने। अब नेक्स्ट आते हैं कल का जो सवाल था, नागालैंड के मुख्यमंत्री कौन है? आप सब जानते हैं कि नेफ्यू रियो हैं, और ये आज नहीं चार बार, ये चौथी बार उनकी मुख्यमंत्री बनने का क्रम है। पिछले बार उन्होंने बीजेपी से हाथ मिलाया था। उनकी जो है सरकार जो है विदेश क्या कहते हैं, बीजेपी के साथ अलायंस करने के बाद 30 सीटों पर उन्होंने आ, क्या कहते हैं, जीत हासिल किया था। अब आज का जो सवाल है, कारगिल विजय दिवस या कारगिल विजय दिवस 2019 की 20वीं वर्षगांठ का विषय क्या था? मैं जानता हूं कारगिल विजय दिवस को आपने सही रूप से पढ़ा है और ये 2019 का एक इंपॉर्टेंट मैटर है, तो इसके थीम को भी आप, आपको अवश्य याद होगा। तो इसके लिए मैं आपके जवाब के इंतजार में रहूंगा। और आ, मैं बता दूं कि मैं एक्चुअली अभी जो है थोड़े देर में आ, क्या कहते हैं, ट्रांजिट करूंगा, तो हो सकता है कि आपके जवाब को देने मुझे एक दिन की ज़्यादा वक्त लग जाए, डिले हो जाए, इसे मुझे क्षमा करेंगे। लेकिन मैं जानता हूं कि आपका जवाब अवश्य आएगा और संपूर्ण रूप से सटीक आएगा। तो आपने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरा बहुत बहुत धन्यवाद। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद।